नागापाल होल, नागापाल होल,
है। नज़दीक से ना ये temple और भी ज़्यादा मतलब बहुत ही प्यारा लगता है। उसके बाद आपको डाउन दिखेगा कछुआ महाराज ने इनको अपने उस पे अपने ना ही आप उस घंटे को छू सकते हो जो इतना बड़ा घंटा है, ना ही आप इस ताले के पास जा सकते हो, ना ही उस त्रिशूल के पास जा सकते हो। सारे के सारे इन्होंने बैरियर। शिव जी से फेस टू फेस मीटिंग करके आया अभी जस्ट, बहुत अच्छा लगा। छतरपुर की जो वाइब है ना काफ़ी पॉजिटिव है। जय माता दी दोस्तों, आज मैं आ चुका हूँ छतरपुर मंदिर। जैसे कि आपको पता है मेरी alphabeticalseries चल रही है ए टू जेड, तो जिसमें हमारा LETTER C है आज, सी से छतरपुर temple. जैसे कि आप लोग देख सकते हो माँ कात्यायनी को ये temple समर्पित है और मैं यहाँ आ चुका हूँ। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, आपको वीडियो में और भी काफ़ी चीज़ें देखने को मिलेंगी। चलते हैं फिर आगे। आपको एक बात बता दूँ कि आज काफ़ी कम क्राउड होने वाला है क्योंकि हम वीक डेज में आए हैं और हमको दर्शन काफ़ी अच्छे तरीके से मिलने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहिए अंत तक, आपको और भी चीज़ें देखने को मिलेंगी। पहले तो आप ये देखिए पीछे मेरे ताला। तो ये छतरपुर के मंदिर का एंटर करने की मेट्रो स्टेशन ये है, गेट नंबर एक है, दो नंबर गेट बंद हो चुका है। आप वहाँ से मेट्रो के अंदर जा सकते हो और वहाँ से मेट्रो के अंदर जा सकते हो। यहाँ मेट्रो के अंदर जाओगे और वापसी आओगे तो छतरपुर मंदिर के लिए आओगे तो यहाँ से निकलने के बाद आप इस ब्रिज, क्रॉस ब्रिज को यूज़ करोगे और वहाँ पे देखो यहाँ लिखा है छतरपुर की ओर, यहाँ आपको दिख जाएगा। वहाँ से डाउन होके और फिर वहाँ से पहला कट आएगा, पहले कट से आप राइट लेफ्ट हो गए तो आपको कुछ ही दूरी पे आपको छतरपुर मंदिर दिख जाएगा। मेट्रो स्टेशन से छतरपुर मंदिर का जो डिस्टेंस है वो टोटल दो सौ मीटर है। चाहो तो आप पैदल भी वॉक करके जा सकते हो और आप चाहो तो रिक्शा भी कर सकते हो। हार्डली इसका दो सौ मीटर है तो आपको टेन रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। अगर आप ज़्यादा मांगते हो तो आप बार्गेन वगैरह कर लेना, ज़्यादा इसका कॉस्ट लगेगा नहीं। सौ मीटर भी नहीं चले और आपको देखो हनुमान जी विजिबल हो गए होंगे हल्का से। और यहाँ बहुत सारी धर्मशालाएँ आपको देखने को मिल जाएंगी। ये बड़े से अक्षर में लिखा पड़ा है श्री आद्य कात्यायनी शक्तिपीठ मंदिर छतरपुर
नागापाल होल, नागापाल होल।
है। तो आज के समय इतनी भीड़ नहीं मिलेगी आपको क्योंकि आज वीकडेज है। आप मेरे बगल में देख सकते हो सारा का सारा इस समय बंद पड़ा है, शायद वहाँ से दर्शन हो रहे हैं। चलते हैं फिर। टोकन वगैरह लेकर आप यहाँ पे जमा कर सकते हो काउंटर पे, जूते वगैरह आराम से अपने जूते वगैरह जमा कर सकते हो। तो दर्शन के लिए हमें जाना है वहाँ से। यहाँ से हाथ धोने के बाद आपको अंदर प्रवेश करना पड़ता है। यहाँ से यहाँ पे गार्ड वगैरह चेकिंग चलती है, ऐसे एंट्री वगैरह हो जाती है आपकी। इस समय फिलहाल क्राउड नहीं है इतना, माता का ये मंदिर दिख जाता है आपको। अगर परली साइड वाला अगर दर्शन करना है तो आपको बाहर से इस गली से होते हुए गेट नंबर ग्यारह से एंट्री करनी पड़ेगी, तो जाके आपको उस वाले मंदिर के दर्शन होंगे। जैसे मंदिर कितना सुंदर, और ये बाबा नागपाल जी हैं। तो आगे चलते हैं आगे। तो वहाँ नंदी जी हैं, आप नंदी जी के कान में जो आपकी विश हो वो आप बोल सकते हो। वो डायरेक्टली कहा जाता है कि नंदी जी के कान में बोली गई हर बात शिव जी के डायरेक्ट, मतलब आप शिव जी जी से ही बात कर रहे हो। तो इसके आगे के मतलब वीडियोस नहीं बना पाऊँगा क्योंकि थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होती है और दर्शन करने के लिए। तो वहाँ से फिर हम आएंगे इसके अंदर। फिर आपको जैसे वहाँ से हो जाएंगे दर्शन, फिर हम वहाँ से आएंगे अंदर की तरफ और आपको आगे चल के जो भी दिखाएंगे जैसा भी होगा। मंदिर बहुत ही सुंदर है, काफ़ी अद्भुत है और काफ़ी अच्छा महसूस होती है, पॉजिटिव वाइब्स आती है। देखिए आपको मैंने कहा था जैसा, तो दर्शन अभी अभी हुए, काफ़ी अच्छे दर्शन हुए, बहुत ही ज़्यादा आनंद मिला। काफ़ी क्राउड कम था, तो श्री जी से फेस टू फेस मीटिंग करके आया अभी जस्ट, बहुत अच्छा लगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, बंद कर देता हूँ। इसी जीने से हम ऊपर चढ़ते हुए हमने नीचे से लाइन को मतलब स्टार्ट किया था, उसके बाद हम ऊपर जा रहे हैं। आप देख सकते हो उस साइड दर्शन के लिए, वाह क्या सनसेट आ रहा है, आपको देख रहे हो। तो इसके अंदर दर्शन करने के बाद हम आ चुके हैं, अब जा रहे हैं नीचे बाबा नागपाल जी के दर्शन के लिए। और आप ये देख सकते हो कितना बड़ा हॉल है, काफ़ी बड़ा हॉल है और काफ़ी प्यारा हॉल भी है, देख सकते आप लोग देख सकते हो। हम लोग आए थे काफ़ी टाइम पहले। यहाँ पे आपको बाबा नागपाल जी की काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी और बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी यहाँ पे। यहाँ देखिए आज काफ़ी ज़्यादा क्राउड कम है, बहुत ज़्यादा क्राउड कम है। माँ का बैठक, श्री माता जी का बैठक है उधर। आप लोगों को दिखाते हैं हम क्या क्या था माता के बैठक में। शायद एक गार्ड जी ऊपर जा रहे कुछ रूम्स वगैरह हो। यहाँ माता जी का बैठक है, बाबा जैसे कि डाइनिंग टेबल आप देख सकते हो आप लोग। उसके बाद आगे वाले रूम में चलते हैं, यहाँ आप लोग देख सकते हो मूर्ति है बाबू, आप देख सकते हो बाबा नागपाल जी ये हैं। और काफ़ी भव्य दर्शन होते हुए भगवान जी के हम लोगों को, क्योंकि आज क्राउड काफ़ी कम था। तो ये देखिए आप भवन को किस तरीके से सजाया गया है। अभी इसमें क्राउड वगैरह नहीं है, जिसकी वजह से इसमें लाइटिंग वगैरह बंद पड़ी है। आप लोग देख सकते हो कितना सुंदर भवन है। यहाँ पे सारे जागरण वगैरह जो होते हैं वो सारे होते हैं। देखिए जो शेर है, पीतल के शेर है, इतने बड़े बड़े, देख सकते हो आप लोग। और ये वो श्री रामचंद्र जी की, दशरथ नंदन श्री रामचंद्र की जय, बैठे हुए हैं यहाँ पे। और आप को काफ़ी पॉजिटिव वाइब्स आएंगी यहाँ पे। देखो हनुमान जी को आप, शायद पानी का कुछ ग्रहण करते हुए। और बाकी आप लोग देखो क्या सुंदर भवन है। और हम लोगों को दर्शन काफ़ी अच्छे हुए क्योंकि भीड़ काफ़ी कम थी। और अब हम चलते हैं आगे अगले मंदिर की ओर, क्योंकि उजाले में जितना अच्छा दिख जाएगा शायद रात में ना दिख पाए, तो दिखाते हैं आप लोगों को जैसा। चलिए फिर चलते हैं मंदिर के बाहर। यहाँ देखो आपको नागपाल बाबा की एक और मूर्ति देखने को मिल जाएगी, बहुत बड़ी, I think gold की हो, पॉसिबल भी है। और ये लोग देखो आप क्या लुक दिया गया भाई साहब, हनुमान जी की मूर्ति ये रही, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो यहाँ से हमने दर्शन कर लिए हैं पूरे, और अब हम अपने शूज़ को कलेक्ट करके हम निकलेंगे उस साइड, और फिर वहाँ हमारे शूज़ सबमिट हो जाएंगे। फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि जैसे जैसे सबमिट होंगे उसके बाद मैं आपको हर एक चीज़ आगे अपडेट देता रहूँगा। हमने वहाँ से एंट्री कर ली। अब ये सारा थोड़ा बैरियर लगा रखा है, आपको यहाँ पे दिख जाएगा एक त्रिशूल टाइप का भोले बाबा का, और इसको चारों तरफ से जो अपने नाग देवता होते हैं उन्होंने कवर कर रखा है। उसके बाद उसके बाद आपको डाउन दिखेगा कछुआ महाराज ने इनको अपने उस पर अपने ऊपर ले रखा है। और उसके सामने आप देख सकते हो एक मंदिर है। बाकी ये वे है आपका आगे जाने का। अभी चलते हैं आगे तो दिखाते हैं जैसा भी हो सकता है। देखिए सामने आपको टेम्पल दिख रहा होगा। आप लोग जैसे कि देख सकते हो हम यहाँ से एंटर हुए थे, लेकिन ये पूरा का पूरा बैरियर लगा रखा है इन लोगों ने। ना ही आप उस घंटे को छू सकते हो जो इतना बड़ा घंटा है, ना ही आप इस ताले के पास जा सकते हो, ना ही उस त्रिशूल के पास जा सकते हो। सारे के सारे इन्होंने बैरियर लगा रखा है। शायद ये वीकडे चल रहा है शायद इस वजह से। बाकी आप लोगों का भी माता के दर्शन करवाते हैं हम, अभी आगे चलते हैं। वहाँ पे जाके अपने को जूते निकालने होंगे और यहाँ पे आपको दोनों तरफ हाथी देखने को मिल जाएंगे। प्लस में आपको एक गार्डन मिल जाता है। गार्डन में बहुत ही ज़्यादा मतलब नवरात्रों के टाइम पे जब भी इस टेम्पल की सजावट होती है, नवरात्रों के टाइम पे हर सजाया जाता है हमारे इंडिया में। जो भी फेस्टिवल होते हैं, जो टेम्पल को सजाया जाता है, तो एक अनोखे तरीके से हमारे यहाँ पे इस टेम्पल को सजाया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं घंटा भी बहुत बड़ा है। और बस हम पहुँच ही चुके हैं माँ कात्यायनी के इस टेम्पल के पास। और माँ कात्यायनी के इस टेम्पल के पास पहुँचने के बाद हमें काफ़ी पॉजिटिव वाइब आ रही है। देख सकते हो आप कितना सुंदर लग रहा है माँ का ये दृश्य टेम्पल का। नज़दीक से ना ये टेम्पल और भी ज़्यादा मतलब बहुत ही प्यारा लगता है। तो बस हम इसके अंदर अब प्रवेश करने वाले हैं, क्योंकि इस साइड का जो गार्डन है आपका वो भी क्लोज पड़ा है आज। और ये आपको एलिफेंट दिखाई दे सकते हैं। और ये वाले भी नागपाल बाबा जी ने ये माँ कात्यायनी जी के नाम पे ये टेम्पल को स्थापित करवाया था। वो उनको अपनी बेटी स्वरूप मानते थे, जिनकी वजह से उन्होंने इस टेम्पल का निर्माण करवाया था। बाबा नागपाल जी की वीडियो, बाबा नागपाल जी का जो आश्रम था मैंने आपको दिखाया था पीछे, और जो फोटोज़ वगैरह थी, वीडियोज़ वगैरह, वो जो मूर्ति थी वो बाबा नागपाल ही जी थे। उन्हीं वो इनको अपनी बेटी की तरह मानते थे, पूजते थे, इसीलिए उनके उनके नाम का टेम्पल बनवाया था।
तो देखो आप लोग, मंदिर के ऊपर की सीढ़ी यहाँ से चढ़ी जाती है और आगे आपको काफ़ी देवी देवता मिल जाएंगे यहाँ पे। जैसे यहाँ पे भी नंदी देवी नंदी जी हैं, तो आगे पीछे आपको शिवलिंग भी मिल जाएगी। मतलब चलिए पहले अंदर चलते हैं नीचे साइड, उसके बाद शायद कैमरा अलाउड ना हो, let's check it out, but देखते हैं, कोशिश करेंगे। चलते हैं अभी अंदर। अभी नीचे से दर्शन कर चुके हैं, अब ऊपर की तरफ जीने से आ रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो ऊपर की तरफ जा रहे हैं। पंडित जी गए हैं, उन्होंने बोला दस मिनट में बंद होने वाला है, तो चलते हैं अभी। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, हम यहाँ मंदिर में आए थे और हमने काफ़ी अच्छे से दर्शन करे। आज वीक डेज था, हमें दर्शन भी काफ़ी अच्छे हुए और तो और हम आरती के वक्त इस वाले मंदिर में पहुँचे जो आप मेरे पीछे देख सकते हो। और इस आरती में हमने भागीदारी निभाई, हमें प्रसाद मिला, उसके बाद हम ऊपर भी गए, उसके बाद इन भगवान को भोग लगाया गया, उसके बाद हम बाहर आ चुके। क्योंकि कई जगह पे मैं शूट नहीं कर पाया because of हमारे यहाँ पे मूर्तियों को मतलब वीडियोस में लेना कई जगह मना है, कैद करना मना होता है, तो इसलिए मैं जितना दिखा सकता था आपको दिखाया, आरती दिखाई मैंने। और तो और आप इस मंदिर पे मॉर्निंग में से लेके रात के दस बजे तक आप यहाँ पे आके दर्शन कर सकते हो। वीक डेज़ पे आओ, मैं तो आपको प्रेफरेंस दूंगा कि आप वीक डेज़ में आओ ताकि आपको क्राउड कम मिले और आपको अच्छे से दर्शन हो सके। तो इसी के साथ मैं इस व्लॉग का एंड करता हूँ। हमारी letter C alphabeticalseries का इस प्लेस को हम कवर करते हुए अब हम नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मिलते हैं। तो thank you so much guys, जय माता दी, हैप्पी शिवरात्रि। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है, हनुमान जी के पास जाने से हमें बैरियर ने रोक लिया था, इसलिए हनुमान जी के पास हम जा नहीं पाए, उनका शूट नहीं कर पाए। आप लोग यहीं से दर्शन कर लो।